एक दिन शहंशाह की सभा में बीरबल जी नहीं दिख रहे थे। कोई बताएगा ये बीरबल जी क्यों नहीं आए? जहाँ पाना, बीरबल जी की तबीयत खराब है। वैद्य जी ने उनसे दो दिन का आराम करने को कहा है। ठीक है, अब तुम जाओ। महल में कुछ मंत्री बीरबल जी से ईर्ष्या करते थे। जनाब सुना बीरबल जी दो दिन तक नहीं आने वाले। हाँ, यही मौका है शहंशाह को खुश करने का। लेकिन हमें ऐसा क्या करना चाहिए? कुछ तो करना होगा इन दो दिन में। दोनों मंत्री शहंशाह को खुश करने में लग जाते हैं। पहला मंत्री शहंशाह को ताजे फूलों की माला लाता है। जहाँ पना ये मैं आपके लिए लाया हूँ। शहंशाह वह माला देखकर बड़े खुश होते हैं। और दूसरा मंत्री रत्न जड़ित सोने का मुकुट लाता है। जहाँ पाना इसे स्वीकार है, ये काफ़ी अनमोल तोहफा है, हम खुश हुए। एक मंत्री कहता है, शहंशाह आज मेरे यहाँ दावत है, मेरा आमंत्रण स्वीकार करें। पहले मंत्री को चापलूसी करता देख दूसरा मंत्री बोलता है, शहंशाह कल ही मेरे यहाँ ताजे खजूर आए हैं, कृपया आज शाम को जरूर मेरे यहाँ आएं। वे समझ जाते हैं कि ये दोनों मुझे खुश करने की कोशिश कर रहे हैं।
तुम लोगों को क्या चाहिए जो तुम मुझे इतने तोहफे दे रहे हो?
वे कहते हैं, जहाँ पना हमें राजा बीरबल जैसा ओहदा चाहिए, हम भी अपनी सूझबूझ से कई समस्याओं को सुलझा सकते हैं। मंत्रियों की ऐसी बातें सुनकर शहंशाह कहते हैं,
तुम दोनों को मैं एक एक सवाल देता हूँ जिसका जवाब तुम्हें कल लाना है, और अगर सवाल का जवाब नहीं ला पाए तो तुम्हें सज़ा मिलेगी।
फिर शहंशाह पहले वाले मंत्री से कहते हैं कि तुम कागज़ में आग बांध कर लाओ, और दूसरे वाले मंत्री से कहते हैं,
और तुम कागज़ में हवा भर के लाओ।
सुबह से शाम हो जाती है, लेकिन दोनों मंत्रियों को शहंशाह के अजीबोगरीब सवालों का जवाब नहीं मिल पाता। दोनों मंत्री फिर हार मान लेते हैं और उन्हें राजा बीरबल का ख्याल आता है। जनाब, इस सवाल का जवाब बीरबल ही दे सकते हैं।
हम्म, तुम सही कह रहे हो।
फिर वे दोनों मंत्री बीरबल जी के घर जाने का निर्णय लेते हैं। अरे आप दोनों यहाँ, शहंशाह सलामत तो है ना? फिर वे दोनों मंत्री बीरबल जी को अपनी पूरी समस्या बताते हैं और शहंशाह के अजीबोगरीब सवालों का जवाब भी मांगते हैं। राजा बीरबल उन दोनों को उन सवालों का जवाब बता देते हैं। वे दोनों राजा बीरबल से अपनी गलती की माफ़ी मांगते हैं कि उन्होंने उन्हें गलत समझा। ऐसा कहकर वे चले जाते हैं। अगले दिन वे दोनों सवाल का जवाब लेकर पहुंच जाते हैं।
तुम दोनों मेरे सवाल का जवाब लाए हो?
पहला मंत्री कहता है, जी हुजूर, आपका सवाल था कागज़ में हवा भर के लाना, इसलिए मैं कागज़ का पंखा लेकर आया हूँ। और दूसरा मंत्री कहता है, शहंशाह आपने कहा था कागज़ में आग बांध के लाना, इसलिए मैं कागज़ का दिया और मोमबत्ती लेकर आया हूँ। शहंशाह समझ जाते हैं ऐसे सवालों का जवाब केवल एक ही इंसान दे सकता है। शहंशाह गुस्से में कहते हैं,
सच बताओ तुम दोनों, इन सवालों का जवाब तुम्हें किसने दिया?
शहंशाह को गुस्से में देखकर वे दोनों मंत्री बीरबल का नाम बता देते हैं। मंत्री बीरबल का नाम सुनकर शहंशाह मन ही मन खुश होते हैं, क्योंकि ऐसे सवालों का जवाब केवल वे ही दे सकते थे। और वे दोनों शहंशाह से माफ़ी भी मांगते हैं। शहंशाह उन दोनों से कहते हैं,
अब समझ में आया तुम में और मंत्री बीरबल में क्या अंतर है।